डियर स्टूडेंट्स, मैंने इस मॉड्यूल में कि language as a rule governance govern system के के बारे में आपसे बात करनी है। According to Neil Smith and Deirdre Wilson, language is a govern rule govern system. It means ये लैंग्वेज वो सिस्टम है जो रूल्स की के ज़रिए वकू पजीर होता है। यानी इसमें जो लैंग्वेज लर्नर भी है और जो लैंग्वेज एक्वायर करता है उसको सर्टन रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। और लैंग्वेज को जो इवन स्पोकन, रिटन, हर शक्ल में अगर हम देखें तो वो रूल्स की मदद से होती है, रूल्स के तहत होती है, उसके बाकायदा रूल्स होते हैं। तो यानी ये रूल्स की शक्ल में इसके मुख्तलिफ फॉर्म्स में इसको एक्सप्रेस किया जाता है। People use language for communication. तो मैंने जैसे इससे पहले भी बात हो चुकी है आपसे कि लैंग्वेज जो है ये एक बहुत बड़ा कम्युनिकेशन का सोर्स है और डेफिनेटली जब हम इस इस सोर्स को यूज़ करेंगे तो हमें सर्टन रूल्स और पैटर्न्स को फॉलो करना पड़ेगा। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि कुछ लोग वो फॉलो नहीं कर पाते patterns. It means they don't know the rules, तो anyhow they have to learn the rules, regulations और किसी लैंग्वेज में अपनी एक्सप्रेस करने के लिए उनको डेफिनेटली वो रूल्स जो लैंग्वेज के हैं उनको सीखना पड़ेगा, तब वो जाके एक्सप्रेस कर सकते हैं। Smith and Wilson presented a theory what language is. So this argument, इस आर्गूमेंट में भी उन्होंने इस बारे में आर्गूमेंट्स दिए, यानी इस थ्योरी में भी उन्होंने यही आर्गूमेंट्स दिए कि language is a rule governed system, और उन्होंने अपने जो इंस्टांस लिए वो डेफिनेटली कुछ रूल्स और रेगुलेशन की एग्जांपल देते हुए या उस उसके बारे में बात करते हुए उन्होंने इस पर इजहार किया। और उनका इंस्टांस भी इसी बात पर है कि language is a ruled governed system. फिर लैंग्वेज की डिफरेंट थ्योरीज, डेफिनेशंस, लैंग्वेज की डिफरेंट डेफिनेशंस हैं जिसमें भी इसी बात का इंस्टांस लिया जाता है, यानी वो इसकी कोई ना कोई डायमेंशन इस तरह प्रेजेंट की जाती है कि वो रूल्स रेगुलेशन की सूरत में होगी और इसके हर लैंग्वेज में जो इस जो उसके एस्पेक्ट्स बयान किए जाते हैं वो रूल्स रेगुलेशन की ही बात है। और तो language as a rules govern system, देख देखें इसमें ग्रामर है, सिंटैक्स है, मार्फ्यूम्स है, मॉर्फोलॉजी है, वर्ड्स की साख्त है, फिर सेंटेंसेस की साख्त है।
फिर सेंटेंसेस से आगे आप जो पूरा आपकी, आप ये कहें जो आपकी इबारत होती है पूरी, तो उसमें देखें कहाँ साउंड से चलकर वर्ड्स की शक्ल में, वर्ड्स से सेंटेंसेस या फ्रेजेस, फ्रेजेस से सेंटेंसेस बनाकर और फिर उसके आगे इंसान कम्युनिकेट करता है। और कम्युनिकेशन जो इसकी मैंने बताया आपको कि ये सर्टन रूल्स रेगुलेशन की बदौलत ही होती है, जो लैंग्वेज सीख कर हम उनको उस उन रूल्स के मुताबिक हम उसको उनमें कम्युनिकेट करते हैं। Linguistic and other language theories ये भी आर्ग्यू करती हैं कि language is a complex system. देखिए it is not easy system. आप देखें लैंग्वेज में बयक वक्त बहुत सी चीज़ें चल रही होती हैं, बहुत से प्रिंसिपल चल रहे हैं। आप प्रेपोजिशंस को देखें, आप पार्ट्स ऑफ स्पीच को देखें, आप सेंटेंसेस की साख्त देखें, आप टेंसेस को देखें, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को देखें, आप ये नहीं डिफरेंट चीज़ें हैं, उनको अगर हम देखेंगे तो these are not easy, these are अच्छा उसमें यह है कि वो हमें बताती हैं कि लैंग्वेज यूज़ करते हुए हमने किस जगह हमने फ़्लो करना है, आगे बढ़ना है, किस जगह हमने स्टॉप करना है, और उससे डेफिनेटली मीनिंग्स में फ़र्क पड़ जाता है। और ये क्या है, एक सिस्टम सिस्टम का हिस्सा है, एक सिस्टम का पार्ट है। तो रूल्स गवर्न सिस्टम से मुराद ये है कि लैंग्वेज क्या है, बाकायदा ये एक सिस्टम है जो कम्युनिकेशन का, जो इजहार का, जो नॉलेज की एक्सप्रेशन का एक ज़रिया है। और modern linguistic theories claiming that language is rule managed system. तो रूल मैंने आपको बताया कि न सिर्फ रूल गवर्नड है बल्कि रूल मैनेज्ड सिस्टम है। इससे मुराद ये है कि आप जब आप लैंग्वेज में इजहार करेंगे तो आप लैंग्वेज, आप रूल्स को मैनेज करते हुए, रूल्स का इस्तेमाल करते हुए आप अपनी बात दूसरों तक कन्वे करेंगे और उसकी जो भी फॉर्म आप यूज़ करेंगे। देखें लैंग्वेज में आप देखें प्रोज है, पोइट्री है, ये जो भी है, तो उन सब के अपने अपने प्रिंसिपल्स हैं, अपने अपने इजहार का ज़रिए हैं और ये ग्रामर के ज़रिए इजहार करते हैं हम इसका। तो ये लैंग्वेज क्या है, इस set of rules governed system जो कम्युनिकेशन के लिए, इबलाग के लिए, नॉलेज एक्सप्रेशन के लिए, नॉलेज की प्रेजेंटेशन के लिए हम यूज़ करते हैं।